हर साल बैसाख माह के कृष्ण पक्ष की नवमी को सतुआन का त्योहार मनाया जाता है। इस पर्व को लोग Sattu खाकर मनाते हैं। बिहार या पूर्वी मिथिलांचल में आज भी Sattuaani नाम का पर्व मनाया जाता है, जिसका अपना विशेष महत्व है। हालांकि इसे लगभग हर राज्य में अलग अलग नामों से मनाया जाता है। हर पर्व की तरह ही इस पर्व का अपना एक खास महत्व है। इस पर्व में चने के Sattu और छोटे आम के टिकोला का बहुत महत्व होता है। ये पर्व इन्हीं बातों के लिए भी प्रसिद्ध है। माना जाता है कि इस त्योहार के बाद से ही यहाँ के लोग नए फल आम टिकोला का सेवन करना शुरू कर देते हैं। ठीक लोहड़ी की तरह यहाँ भी नए फल और अनाज की पूजा की जाती है और फिर प्रसाद के रूप में उसे खाया जाता है। ऐसे में इस साल Sattuaani या सत्तुआन 14 April 2023 को मनाया जा रहा है। आइए जानते हैं इस पर्व का महत्व। जिस दिन सूर्य मीन राशि से मेष राशि में प्रवेश करता है उसे Mesh Sankranti के नाम से जाना जाता है। वहीं उत्तर भारत के लोग इसे Sattu संक्रांति या सतुआ संक्रांति के नाम से जानते हैं। इस दिन भगवान Surya Uttarayan की आधी परिक्रमा पूरी करते हैं। इसी के साथ Kharmaas समाप्त हो जाता है और सभी तरह के शुभ कार्य शुरू हो जाते हैं। Mesh Sankranti को अलग अलग राज्यों में अलग अलग तरीके से मनाया जाता है। उत्तर भारत सहित उत्तर पूर्व के कुछ राज्यों में इसे Sattuaani के रूप में मनाया जाता है और इस दिन Sattu को अपने इष्ट देवता को भोग लगाया जाता है और फिर स्वयं प्रसाद के रूप में ग्रहण किया जाता है। इसी के साथ आम के टिकोले भी खाए जाते हैं। वैज्ञानिक कारण पर ध्यान दें तो इसी दिन से सूर्य का ताप बढ़ने लगता है। इससे लोगों को कई तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। ऐसे में Sattu की तासीर ठंडी होती है, जिसे पीने के बाद ठंडक मिलती है। वहीं आम का टिकोला लू से बचाता है। ऐसे में गर्मियों में इसका सेवन सेहत के लिए बहुत फायदेमंद होता है।